दोस्तों, वैसे तो Kishoreda के कई मज़ेदार किस्से मशहूर हैं। इन तमाम किस्सों में एक किस्सा बहुत ही रोचक है और बहुत ही मज़ेदार है। एक किस्सा तब का है जब Kishoreda HaalKyaHain दिलों का ना पूछो सनम इस गीत की रिहर्सल कर रहे थे
HaalKyaHain दिलों का न पूछो सनम।
और ऐसा तय हुआ था कि रिहर्सल Kishoreda के घर पे होगी, इसलिए लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल Kishoreda के घर चले गए। Kishoreda का बहुत ही अच्छा बड़ा हॉल था जिसमें Kishoreda रिहर्सल करते थे। उस हॉल में हर तरह की चीज़ें मौजूद थी। उस हॉल में बहुत ही अच्छा फर्नीचर था, अच्छी साउंड सिस्टम थी, म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स थे और हॉल ही बहुत ही अच्छा डेकोरेट किया गया था। इस हॉल में लक्ष्मीकांत-प्यारेलाल और किशोर कुमार रिहर्सल के लिए बैठे और इस गीत की रिहर्सल चालू हो गई। तभी लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल की नज़र उस रूम में जो बीच में एक पिलर था उस पर गई। उन्होंने देखा कि ना ही पिलर को सीमेंट से प्लास्टर किया गया था और उस पिलर से रॉड दिखाई दे रहे थे और ना ही उस पिलर को पेंट किया था। इतने अच्छे रूम में इस पिलर को ऐसा क्यों रखा है, ये बात इन दोनों के मन में आई, मगर किशोर कुमार को पूछने की हिम्मत किसी की नहीं थी। प्यारेलाल जी को बार-बार लग रहा था कि वे एक बार किशोर कुमार को पूछे ये पिलर आपने ऐसा क्यों रखा है, मगर उनकी हिम्मत नहीं हुई। बाद में जब इस गीत की रिहर्सल ख़त्म हो गई तब दोनों उस रूम से बाहर जाने लगे। तभी लक्ष्मीकांत को रहा नहीं गया और उन्होंने Kishoreda को पूछा, दादा ये पिलर ऐसा क्यों है, क्या इसे प्लास्टर और पेंट करना बाकी है? तो तभी Kishoreda ने उनके तरफ देखा और Kishoreda ने बड़ा ही मज़ेदार आंसर उन्हें दिया। Kishoreda कहने लगे, ये ऐसा इसलिए रखा है ताकि लोग पूछे ये ऐसा क्यों है। Kishoreda बहुत ही मजाकी नेचर के थे और हंसते हंसते लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल रूम के बाहर आ गए। तो दोस्तों, Kishoreda ऐसा क्यों करते थे, इसके पीछे असली वजह क्या थी? तो दोस्तों, हॉल इतना अच्छा डेकोरेट किया गया था, मगर उस हॉल में ये पिलर इस टाइप का क्यों था? Kishoreda को पता था कि लोग जो चीज़ें अच्छी है उसे देखते नहीं, लोग हमेशा ही कहीं गलती हो तो उसी को पकड़ते हैं। Kishoreda को मालूम था अगर किसी पेपर पे एक काला धब्बा हो तो लोग काले धब्बे को ही देखेंगे, जो बाकी पेपर वाइट है उसे नहीं देखेंगे। ये Kishoreda को लोगों की सोच पता थी। इतने बड़े अच्छे डेकोरेटिव हॉल में इस तरह का पिलर रखा था, जैसे माँ अपने बच्चों को गाल पे काला टीका लगाती है ताकि अपने बच्चों को किसी की नज़र ना लगे। तो किशोर कुमार की भी यही फिलॉसफी थी। किशोर कुमार ने उनके रूम में इस टाइप का पिलर रखवा दिया था। सही मायनों में Kishoreda एक जीनियस थे, एक फिलोसोफर थे। काफ़ी चीज़ें वे जानबूझ के करते थे। अगर हम गहराई से इन चीज़ों को देखें, इनका अध्ययन करें तो हमें कोई भी चीज़ बेफिजूल नहीं लगेगी। तो दोस्तों, एक किस्सा बड़ा ही फनी था ऐसे ही कुछ किस्से और मैं लेके आऊँगा आपके लिए। अगर आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।